99% इंजीनियर को लगता है BS और FS बस एक रीडिंग है, पर एक दिन यही रीडिंग पूरे प्रोजेक्ट को डुबो देती है। जैसे गलत RL ने स्लैब की हाइट बिगाड़ दी और साथ में रोड की भी। तो आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसको ध्यान से देखना और समझना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको वो चीज़ें बताऊंगा जो आपके प्रैक्टिकल साइट पर काम आएगी, क्योंकि ये चीज़ें अक्सर इंजीनियर और सुपरवाइज़र साइट पर गलत करते हैं। दोस्तों, Leveling वीडियो के कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं विद मिस्टेक और करेक्शन के साथ बताऊंगा। इन पॉइंट्सों को आप नोट कर लेना। पहला, TBM को सही से डिफाइन ना करना। इसकी जो पहली मिस्टेक है, इंजीनियर्स TBM को ऐसे चुन लेते हैं जैसे किसी पत्थर पर लगा दिया, किसी पेड़ पर बना दिया, ये गलत है। इसका जो करेक्ट वे है, TBM हमेशा किसी स्टेबल, फिक्स्ड और ड्यूरेबल सरफेस पर होना चाहिए जिसे पूरे प्रोजेक्ट के दौरान यूज़ किया जा सके। दूसरा, BS और FS यानी कि बैक साइड और फोर साइड का उल्टा लिखना। इसमें पहली मिस्टेक, कई बार BS और FS इंटरचेंज्ड हो जाते हैं, तो इसका रिजल्ट क्या निकलता है, आपके RL सब उल्टे हो जाएंगे, सब गलत हो जाएंगे। तीसरा पॉइंट है RL Reduced Level को गलत मेथड से निकालना। इसकी जो पहली मिस्टेक है, बहुत से engineer supervisor height of instrument HI method और राइस एंड फॉल मेथड में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो रिजल्ट क्या निकलता है, आपके RL और आपकी कैलकुलेशन गलत हो जाती है। दोस्तों, पहले जो मैंने आपको तीन पॉइंट बताए हैं, उन पॉइंटों की गलतियों को कैसे सुधारना है, BS और FS क्या होती है, इसका क्या यूज़ होता है, RL की सही कैलकुलेशन कैसे करनी है, सही तरीके से RL कैसे निकालने हैं, वो सारा मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। जो मैं आपको बताऊंगा, प्लीज़ डायरी और पेन ले लीजिए, उसको नोट करके रख लीजिए। लाइफ टाइम यूट्यूब पर आपको कोई भी दूसरी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जो मैं आपको बताऊंगा, ये सीखने के बाद आपको कंस्ट्रक्शन साइट पर कभी भी कोई दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं आएगी। जो मैं आपको बताऊंगा बस इसको ध्यान से समझ लेना और देख लेना, ठीक है। ये है मेरा TBM, ठीक है, ये मेरा TBM है, इसकी वैल्यू 100.00। और ये जो आप देख रहे हो ये है Leveling स्टाफ, ठीक है, ये Leveling स्टाफ हो गया। और ये है यहाँ पे Auto Level Machine लगी हुई है मेरी, ठीक है, ये Auto Level Machine हो गई है।
इसमें आपको दो फार्मूले याद रखने हैं leveling में, ठीक है, दो फार्मूले याद रखने हैं, चाहे आपको बिल्डिंग में लेवल देने हैं, चाहे आपको रोड के लेवल देने हैं, आपको कहीं भी लेवल देने हैं, आपको ये दो फार्मूले याद रखने हैं, ठीक है। तो हमारा जो पहला फार्मूला है वो है एच आई कब बनती है, T V M plus back side से, और RL कब निकलता है, H I minus I S या FS से। अब मैं आपको यहाँ पे एच आई बना के दिखाता हूँ और RL निकाल के दिखाता हूँ। जो कैलकुलेशन बताऊंगा बस आपको उसी के हिसाब से चलना है, ठीक है। ये मेरा TBM है, आपको TBM का पता होना चाहिए, उसकी वैल्यू का पता होना चाहिए। TBM की वैल्यू है 100, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, तो TBM की वैल्यू है मेरी 100 और ये मेरी auto level machine है। Auto level machine से जो मैं पहली रीडिंग पढ़ूंगा स्टाफ की, ठीक है, वो क्या पढ़ूंगा, वो मैं पढ़ूंगा बैक साइड, ठीक है। इसको हम बोलते हैं शॉर्ट में BS, ठीक है। तो बैक साइड मान लो मेरी आ गई है 1.5, ये मेरी बैक साइड आ गई है। तो TBM हो गया प्लस बैक साइड मेरी आ गई 1.5, इन दोनों को जोड़ दिया, दोनों को जोड़कर बन गया मेरा एक सौ एक पॉइंट फाइव जीरो जीरो। अभी ये जो निकला है ये मेरा क्या बन गया, ये मेरी एच आई बन गई है। क्या बन गई मेरी एच आई बन गई है। अब RL कैसे निकालना है, तो H I minus I S या FS, ठीक है। तो एच आई मेरी कितनी है, एक सौ एक पॉइंट पाँच सौ माइनस, अब ये I S और FS क्या होता है, ठीक है। अभी मेरा ये पहला काम तो हो गया, ये मेरी थी पहली रीडिंग, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, ये जो पॉइंट है, ठीक है, मैंने कहीं भी दूसरी जगह पे TBM को शिफ्ट करना है या किसी, अ, फाउंडेशन के ऊपर रखकर स्टाफ उसकी रीडिंग लेनी है, ठीक है। तो मान लो मैंने यहाँ पे TBM फिक्स करना है यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं स्टाफ रखूंगा ऐसे, मान लीजिए मैंने स्टाफ रख दिया यहाँ पे, ठीक है, ये मेरा स्टाफ हो गया, ठीक है। तो इस auto level को मैं इधर को घुमाऊंगा, इस तरफ को, हिलाना नहीं है मशीन को, खाली इसको रोटेट करना है। तो यहां से मैं दूसरी रीडिंग पढ़ूंगा, ये मेरी आ गई दूसरी रीडिंग। दूसरी रीडिंग क्या कहलाएगी आपकी, FS या IS, ठीक है। अब मान लो मेरी जो FS है वो मेरी आ गई है 2.140 मीटर, तो मैं क्या करूंगा, यहां FS लिख दूंगा two point four, two point one four zero, ठीक है, एच आई में मैं एफ एस माइनस कर दूंगा, तो माइनस करने पे मेरा आ गया 99.360। ये मेरा क्या निकल आया, ये मेरा निकल आया RL। कहाँ का RL? ये जो मेरा पॉइंट है जिसके ऊपर मैंने स्टाफ रखा हुआ है, तो यहाँ का जो मेरा RL आ गया ये मेरा आया 99.360, जहाँ पे मैंने स्टाफ रखा इस पॉइंट का RL। ठीक है, अब मान लीजिए आपको auto level से, ठीक है, यहाँ पे लेवल देना है, मतलब इसका RL निकालना है ये चीज़ का, तो आपको क्या करना है, अभी auto level इधर को घुमाया था, अब auto level को आपको इधर को रोटेट करना है। यहाँ से आप इसके ऊपर आप स्टाफ रखोगे ऐसे, तो यहाँ से इसकी रीडिंग पढ़ोगे, जो इसकी रीडिंग आएगी, ठीक है, मान लीजिए इसकी रीडिंग आई है आपकी 2.100, ठीक है, तो आपको क्या करना है, ये जो आपकी एच आई है एक सौ एक पॉइंट पाँच सौ minus two point one zero zero, तो आप इसको माइनस करोगे आपकी आ जाएगी four hundred, ninety nine point four hundred. ठीक है, तो ये यहाँ का RL आ गया 99.400 इस पॉइंट का RL। तो एच आई बनाने के लिए आपको क्या चाहिए, सबसे पहले आपको TBM की वैल्यू का पता होना चाहिए। तो TBM प्लस पहली रीडिंग जुड़कर बन जाएगी आपकी एच आई, यानी कि हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट, RL यानी कि Reduced Level। RL कैसे बनेगा, आपको जो एच आई आएगी उसमें आपको FS माइनस कर देना है तो आपका वो RL निकल आएगा। ऐसे साइड पर लेवल दिए जाते हैं, यही इसका सही तरीका है। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है मुझे कमेंट में लिखें, और अगर आप नेक्स्ट वीडियो इंग्लिश लैंग्वेज में चाहते हो तो आप उसका भी कमेंट करें, तो मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा इंग्लिश लैंग्वेज में। Thank you friends.